हेलो एब्रीवान, I hope you all are doing fine सश्रीकाल सारयानू थोट बहुत बहुत स्वागत आज दी क्लास मैं उमीद करते हैं तुसी अपनी सेहत दावदिया त्यान रख रहे हो होगे ते पड़ाई भी बदिया चाल रही होईगी आपा करन जा रहे हैं रेंबो फिफ्ट क्लास दी किताब गा एर्थ लेसन अग्लिम्स फ्रॉम हिस्ट्री जीदा मतलब है इतले हास तो एक चल की एग आल हो रही है 1857 आफ्टर यानि की अठारा सो सत्वन्जा साल ते ओदे बात दी गाल किती जाएगी अब्जेक्टिप्स उन्देश तो इंडिकेट थे कनेक्शन बिविन तू ताइम पीरियद दस किविंग नूलिज अबाव थेंस बच्यानू दो वक वक चीजां सा खानियां वक वक समेथे की की होया ते आपस विच मेल कराना ते दसना वी थेंस की हुन देने अचीक है about the freedom fighters and their sacrifices for independence ते नाल विनाल विद्यार्थियानू साथे जेडे freedom fighters ने जो शेहीद होय ने उना बारे ज्ञान देना ते नाने की की बलिदान दिता साथी अजाती ने लई की की कुर्बानिया की तियां अगे है new words नवेशब सब को पहला है का है गलिम्स दिलिम्स दा मतलब हुन्दा चला attain प्राप्त करना independence सतंतर या आजाद canon taupe ordinary arm discourage निराश spectator दर्शक stature दा मतलब उच्च pre-reading when did India get independence? पढ़न तो पहलना कुछ सवाल ला दे जवाब दवांगे पहलना ए है विपारत माजादी काद मिली India got independence on August 15, 1947 दूच्च कैना नेम सम फ्रीड़म फाल दे गुच्च शहीड़ा देना दाशकते ओ हाँ जी या जिना ने अजादी भी लड़ाई लड़ी उना दिना सब तो पहला है गय जी सुभाश जिंद्र बोस कि तुसी देश नो अजाद करा उन वाले कुछ लोका देना दा सकते हो जी हाँ सब तो पहला है गय ने महात्मा गान्दी सर्दार पगत सेंग लाला लाच पत्राए तुसी लिख सकते हो सुभाश जंद्र बोस मी कि तुसी का देख कुका आंदोलन बारे सुनिया है यस मैता सुनिया है दे कुकास were patriots to the backbone they revolted against the British एदा उकर मैं एथे रिखांगी मैं एथे तुसी का आंदोलन in तारी कि दुसी का दुसी का देख भी अगे हुन पढद्यां काणी The year 1857 was not an ordinary year. 1870 साल कुई सादारन साल नहीं छी. The people of India everywhere were angry with the British rule. They were burning with a desire to throw the British rulers out of India and attain independence. उना दे मन बेच British शाषकानू पारते बाहर काड़ के सतंत्रता पाउंट दा जलावा पढख रहा सी. The British government was very powerful. British सरकार बहुत शक्ती साली सी. But this did not discourage the fighters from freedom. पर इस काल ने साटे सैनिता, साटे जेडे लोग सी जो अजादी चाऊंदे सान, उनानू उना दा उत्सा कटाया नी. बिल्कुल भी इस काल ने उनानू डराया नी. They were out on the path of revolt, struggle and war. ते ओहो विद्रो संगर्ष अते युद दे माल्क दे चाल रहे सन. साथकुरू श्री राम सिंग जी, born and educated at Bhani Saheb Punjab, was not a silent spectator. ते साथकुरू श्री राम सिंग जो Punjab विच, बैनी साहिब विच, पैदा होई सन. आते उत्हे सिख्या प्राप्तिती सी, ओहो सिरफ खाड़ के देखन वाले आपिचो नहीं सी, सिरफ मूख दर्शक नहीं सन. He organized a group of his followers. उनाने अपने अनुयाय का दा एक संगठन बनाया. He formed a party known as संत खालसा. ते उनाने संत खालसा नामक एक पार्टी बनाया. This sect later developed into the great historic Kuka movement of the naamधारी सिख्स, ते बाद विच, इस संपर्दाइक ने विक्सित होके, नामतारी सिख्खाने महान इते हासिख Kuka आंदूलंदा रूपकारन काल लेया. In 1872, the Kuka 6 attacked Maler Kotla where Mr. Coven was the British officer in charge of the town. ते 1872 विच, ओनाने Kuka सिख्खाने Maler Kotla ते हमला केता, ते एहे तेडे खेतर ते नामक बन्दे सी उत्थे दे सी ये Mr. Coven, British अदिकारी सी ओना देदीन सी Maler Kotla. After the attack on Maler Kotla, 66 Kuka 6 surrendered themself. हमले तो पाद Maler Kotla दे, 66 Kuka सिख्खाने आतम समर्पन कर देता भी, असी किता सी ये है हमला, आ देखो, 66 बच्चों बहुत बड़ा नंबर होंदा है, मतलब काट नहीं होंदा है, मतलब तुसी अंदाजा लाओ किने लोका ने अपनी जान दिती होईगी, आजादी कराउंदे लेगी, है की नहीं? अगे है, Coven was a very cruel and heartless officer. Coven एक बहुत ही जालम अते गठोर मन्दा व्यक्टी सी यादिकारी सी, he ordered that all these कुका सिक्स be blown off with the help of canons. ते उसने आदेश दिता की उना सारे कुका सिखानू तोपादे नाल उडा दिता जाए. उना ने ता आप जुर्म कुबूल कर लिया सी, ते उन्हें अते चड़े आनी, उन्हें तोपादे नाल उडा दो. The कुका सिक्स bravely faced the cannon fire on their chest. पहलना ता उन्हें गवाई देती भी असी किता है. उस्तो बाद कुका सिक्स खाने तोपादे गोलियां दा सामना बड़ी बहाद्री नाल किता. They sacrifice their lives for the sake of the freedom of their motherland. ते उन्हें अपनी पारत भूमी दी, सतंत्रता देलेई अपने प्राण वार दिन्दे. One, Naamdhari Singh named Varyam Singh from the village Mihraaj district Vatinda was too short in stature, hiked the witch to reach the level of cannon's mouth. ते विराम Singh नामक एक नामतारी सिख राकाद एन्हा छोटा सी कि ओ तोपते मू तक नहीं पहुन सक्या. He was so brave that he collected some pebbles and stood upon them and then challenged the British officer to fire. ते ओ एन्हा बहादर सी कि ओ कुछ पत्थर इखठे कारके उनाते खड़ा हो गया, ताथ उसने British अधिकारी नू गोला चलांते या दागन देलेई लिलकार रिया. Another boy, Bishan Singh from village Rar, district Mansa, was 12 years old. ते बारा साल दे एक होर मुंदा, Bishan Singh पिंग Rar, जिला Mansa दा सी. He was cut to pieces because he caught hold of the beard of the British officer, Mr. Coven. ते उसने तुक्डे तुक्डे कार दिते गए क्यूंकि उसने British अधिकारी पोविंदी ताडी पकड़ लेई सी, उनु हत पाले आ सी. Such was the great spirit of these fighters from freedom. ते एहे सतंत्रता सैनिकां दे फॉसले एन्ने उच्छे सान. How can their memory ever die? उना दी याद पला किस तरह मिट सकदी है? Entire nation will always be proud of them. पूरा राष्टर, पूरा देश उना थे हमेशा फकर करेगा, उना थे मान करदा रहेगा. We bow our heads to these great martyrs who laid down their lives in courage and glue. असी एना महान शहीतां दे सामने सिर्चुकांदे हां, जिना ने वीरता अतिशान नाल अपने जीवन दा भलितां दे. है की नहीं बच्यों, हिम्मत वाली काल, अग्ये चालते हैं मिठा, एथे हैं गिया है glossary. नवे नवे शब्ध है गया है, सबतों पहला है glimpse, glimpse दा मतलब हुन्दा है चलक, quickly, ordinary, सादारन या फिर आम, normal, attain दा मतलब हुन्दा है प्राप्त कारना, हासन, achieve, independence, स्वतंत्रता या आजादी, freedom, spectator, तर्शक, on-looker, surrounded, हिर्या होया या फिर enclosed, cruel, जालम, inhuman, cannon, तो, mounted gun, stature, height, stature दा मतलब हुन्दा है उच्चाई, pebbles, पत्थर या stones, courage, हिम्मत, bravery या बहादरी, glory, शान, प्रसिद्धी या फे, आंकी चाल देया, exercise इतनी हुई है, let's answer, आओ, जवाब देये या उपतर देये, answer the following questions, हेट दे प्रशना देये, उपतर देयो, पहला है, which was not an ordinary year? केडा साल आम नहीं सी, the year of 1857 was not an ordinary one. बच्चियों, ये सवाल पहला भी पेपर दे विच पुछया जा चुकिया है, ता तुसी त्यान रख्यों एदा. अगला सवाल है, who was angry with the British rule? कौन ब्रिटिश शाशन तो नराज सी? The people of India were angry with the British rule. अगला, what did the people of India want? पारत दे लोग की चाउन दे सान? The people of India wanted independence from the British rule. अगला सवाल है, where was Sadguru Shri Ram Singh Ji born? Sadguru Shri Ram Singh Ji दा जनम कित्थे होया सी? Sadguru Shri Ram Singh Ji was born at Beni Sahih Punjab. Panjma, who was the in charge of the town? Kasveda in charge कौन सी? या Nagarda in charge कौन सी? Mr. Kowen was in charge of the town. Who sacrificed their lives and why? इसने अपनी जान को बान किती है ते क्यू? The Kuka 6 sacrificed their lives for the sake of the freedom of their motherland. यान को बान को किते हैंना या धज मुले सान? वां. सान हुली. झाल कौन सान. 946ी. यान मुली. अग्गे चालते हैं B part Make sentences using the words given below हेथा देते शबनानी वर्तो कारके वाग बनाओ तब तो पहला है history इतेहास Our country has a rich history सादे देश्टा वदिया इतेहास है बहुत जादा वदिया पहला है officer अधिकारी My elder brother father is an officer rulers haakam the British were cruel rulers rulers freedom azadi everybody loves freedom हर किसे नू अजादी पसंद है प्यारी है janवर हुए या इंसान powerful shakti shali akbar was a powerful king nation nation rashtra we love our nation right right true or false पहला है 1857 1857 was not an ordinary year 1857 ने आपने आपने आपनू समर्पर्ण कार देता ये गालरी ठीक है Mr. Corbyn was an Indian officer Corbyn एक पार्ती अधिकारी son की नहीं Varyam Singh collected some faibles stood upon them फेर आए गाय थे and challenged the Britishers to fire Varyam Singh ने कुछ कंकरी कठे की ते ओदे थे खडए होय ते उस्तो बाद अंग्रे जानो गोली चलाउंटी चेताबनी दिती विल्कुल थी True ए बच्चों गल्थ दितता होया and एथे आएगा त्यान रख्यों जिसी जो अग्गे चालते याँ Vocabulary नमे नमे श्रब सिखांगे Categorize the following festivals into national and religious एथ लिखे त्योहारा विच्चों एदसो विकेडा राष्ट्र है विकेडा तार में सब्तो पहला है सब्तो पहला लिख दिया सब्तो पहला लिख दिया national festivals केड़ेने रिपाब्लीक दे गांधी जन्ती गांधी जन्ती इंडिपेंडेंडेंस दे रिलीजियस है ओनम क्रिस्मिस दे होली दशेरा दिवाली पिसाखी लोडी इद राखी चेक है पेटा अगे चाल दिया match the synonyms same meanings समान आर्थी शब्ना दा मेल करो जिना दा मतलब इक को जेहा हुंदा है एथे लिख है देली दा मतलब हुंदा है रोजाना एथे आजेगा एक नमबर एवरी दे दा मतलब भी रोजाना हुंदा अगला है important महतलव पूल essential symbol किनों आपका कह सकते हैं कोई chin sign get trapped करना या फिर obtain hide लुकोना ओले करना conceal लुकोना irrelevant जेड़ा जुरूरी नहीं होएगा उन्हों आपा irrelevant कहीदा है या फिर useless बेकार match the antonyms opposites जीदा मतलब है विपरीज शब्तास देने ordinary जेड़ा की हुंदा है arm उतो उल्टाएगा special खास discourage करना निराश हो जाना एड़ा उल्टाएगा encourage करना पूत्साहित करना या उत्साव परना की सेविज complete पूरा incomplete अधूरा start शुरू करना finish खतम करना present मौजूद absent गैर हाजर happy खुश unhappy ना खुश अगे है language corner है words that tell us more about verbs are adverbs change the following adjectives जित्ते होई ने उन्हानों अपा adverbs से बिच बदल है चलो शुरू करते हैं neat उन्हानों अपा कहीड़ा साफ इठी आजेगा neatly brave बहादर बहादर bravely पिच्छे जादा तर ly लगएगा easy asan easily spelling चेक कर लियो final antim finally slow holly slowly soft narrow softly bright jamakdar brightly careful saav carefully f-u-l-l-y kindly kindly hirpa करके happy खुश happily i-l-y-i ठीक है बिठा अगे चल देया fill in the blanks with the correct adverb उन्हे थे आपा adverb पादने ने जो वर्ब दे बारे दास्ते रहे किर्या बारे सब तो पहला है the tortoise moved कच हुआ केवे चल रहा है slow या slowly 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 holly holly the sun shines very brightly सूरज बहुत जोर्नाल जमकता है the children are playing happily पच्चे खुशी नाल खेड रहेने they won the dance competition easily सौख्या ही ओहो dance competition जित गए या dance ना मुकाबला जित गए मीना knocks the door softly मीना प्यार नाल दर्वासा खट-खट आउंदी है always cross the road carefully हमेशा सडक प्यान नाल पाल करो Neeru writes neatly Neeru साफ-साफ लिखती है ठीक है बच्चे ओं आगे है from each sentence write the verb and the adverb that describes the verb in the space provided उन हर वाख विच्चो आपा एधास है भी किर्या केडी है ते adverb केड़े हैं वो आपा एथे लिखते हैं जिवे पहला sentence है The tortoise walks slowly हच्चुआ हौली हौली तुरगा है verb हो जाएगा जिथे कोई काम हो रहे है हरकत हो रही है walks किवे हो रही है slowly next next the mason builds a wall skillfully मिस्त्री अपने हुनर देनाल एक कांद बढ़ा हुदा है एथे builds आ जाएगा verb skillfully adverb we can solve the sums quickly असी जिड़े सवाल है कि ने उन्हानू जल्दी हल कर सकते है solve verb कि वे हल कर सकते है quickly हुआ गया adverb Tommy and gimme sing happily Tommy अदे gimme खुशी नाल कांदे हन sing verb खुशी नाल कांदे happily adverb my grandmother speaks softly मेरे दादी मां बहुत प्यार नाल बोल देने speaks आ जाएगा verb softly adverb ठीक है बेठा हुना पां आगे चल देया एथे के है take the correct words using simple present tense हुना पां वर्तमान काल वाले option नूँ choose करना है birds fly or flies in the sky आसमान विच पंची की उर कर देने उर देने ना fly first form of verb लगेगी है ने विच the baby cry या cries for milk writes poems मेरी दोस्त कवितावा लिख दी है they grow fruits ओ फाल उकाउं देने we enjoy playing cards सानुताज खेड़रा वदिया लगता है I eat fresh fruits मैं ताजे फाल खानती हां the boys sing well गुंडे वदिया गाउं लेहन उन एथे केहा गया है fill in the blanks with suitable preposition preposition बढ़त नहीं है थां दसे जो my uncle knocked at the door दरवाजे ते उनाने knock के थां खट-खट आया Rohan jumped dash the pond Rohan jumped into the pond ओने तलाब विच्छाल मारी we will meet you on Monday असी थां नू सोंबार नू मिलांगे at किसे थां लही हुंदा on किसे दिन लही ठीक है they will watch the show at 7 p.m. ओहो show जेडा है गाए ओहो 7 बजे देखंगे time दे लही बच्छो आपा at वर दी रही ट्यान रत हो he was absent from school ओ school तो गैर हाजर सी I do not agree with you method देना सेहमत नहीं ठीक है बेठा अगे चाल देया punctuate the following sentences हुन एना नहीं ठीक करके लिखना है जिवे M छोटा है बड़ा करके full stop, comma इस सब करके लिखना है ते आपा एदर ही लिखना है सब तो पहला है गा है मीनू is my best friend मीनू मेरी सब तो जंगी दोस्त है यह आएगा एदर करके मीनू M बड़ा is my best friend उस दो बाद full stop Renu, Ravi, Manu and Aman are my classmates इस सारे मेरे सैपाठी हन नाम है किसे दा वर्दा R, E, N, U Renu दुजा नाम Ravi तीजा नाम Manu A छोटा and A वर्दा are my classmates full stop He said to me I love my India उसने में जुके हा मैं पारत मुं प्यार करता हा H वर्दा he said to me की के हा कॉमा पादो inverted कॉमा I वर्दा love my I वर्दा India full stop fair inverted कॉमा इस डायलोग है ना बच्या जो किसे ने के है where are you going तुसी कि थे जा रहे हो W बटा where are you going उस तो बाद आएगा question mark क्यूंकि सवाल पुछे आगे इस सवाल भी नहीं है कोई अपनी पावना दस रहा है ता ओदे लही आपा लांदे हा आवाला चिन त्यान नाल देख्यों हुनी में थो नू दस निया एनू exclamation कही रहा ठीक है बेटा एतना करके डंडी मारके नीचे बिन अगे चाल देया अगे वार चापा नाम नी वर्थना पर नाम वर्थना है जिमें ही चलो मैं दास दिया एतने लिखे राजू is a shopkeeper राजू एक दुकारदार है उन बार बार राजू है राजू ओहो ता कर नी सकते ता इससे लिए आपा वर्थ सकते है ओहो कि दौने वेचदा है ता इतने लिखे राजू सेल्स टॉइस ता आपा कहांगे ही सेल्स टॉइस राजू नहीं लिखाना ठीके ना दी थांते जो बढ़ते जांते ने उना नू प्रोनाउन कही रहे राजू इस ओ शॉक कीपर फुल स्टॉप ही एच वर्ड़ा सेल्स टॉइस हीना इस एन एक्सपर्ट डांसर हीना एक माहर डांसर है हीना इस तांसिंग हीना डांस कर रही है फिर बार बार हीना एथे शी आ जाएगा पहले एक बार नाम वर्टों करो दी अगली बार शी वर्टों शी इस दांसिंग फुल स्टॉप हीन बींग्स आर लिविंग जेड़े इंसान हुंदेने ओहो जीउंदे जागदे जीव हुंदेने हीन बींग्स ब्रीड एर ते मनुख हावा विच सालेंदा है हुमन बींग्स नहीं आएगा दे आएगा हुमन बींग्स आर लिविंग दे ब्रीद एर फुल स्टॉफ चौथा दे मैंगोस लुक राइप आम्ब पक्के लगदे हान दे मैंगोस वर साल आम्ब खटे साल ते एथे मैंगोस नहीं वरतांगे दे वरतांगे वरती फुल स्टॉफ दे पर्थ टीम राइथ इंग्लंड पार्थी टीम पुची दे इंडन तीम वन दे मैच्ज ते पार्थी टीम ने जित प्राफ्त किति मैच्छ इसने विच इंडियन दीम नहीं यह ते बढ़तांगे एक तुट आगे चाल देयां इत्थे टीचर पुछ रेने अज कौन गयर हाजर है या अज कौन नहीं आया ते एने नू बच्चा जवाब दिनदा है गुर्परीत अज गयर हाजर है पेर अदे आपक पुछ देने पर उसनू पेज नहीं चाहे दी सी ते के दिया अगे है लेट्स रीट आओ पढदे हाँ रीट लिखे बाग पढ़ो माई सान के नौट सिट इन दा सन मेरा ए वाले सान दा मतलब है पुटर तूप बेच नहीं बैच सकदा ते एथे मैं लिख दा निया ए सान दा मतलब है पुटर ते एदा मतलब है तूप I can write the right answer मैं सही उतर लिख साकना हाँ पहले वाले राइट ता मतलब है गया लिखना ते दूजे वाले राइट ता मतलब है ठीक अगला पुरश मेंबरानू बेच नूब पेजो पहला मेल हो गया डाप ते दूजे वाला हो गया नर या आदमी या तुसी कह साकते हो पुरश I wish to see the sea मैं समुदर नूब देखना चाऊंगी पहले वाले सी दा मतलब देखना ते दूजे वाले दा मतलब है समुदर He may not knot the tie ओहो अपनी टाई नहीं बन सकता हो देखना पहले वाले दा मतलब है नहीं या दूजे वाले दा है He would buy wood from me every Sunday ओहो हर एद्वार मेरे कोड़ू लकड़ खरीतेगा Wood दा मतलब है का आणड वाले समे दे रिच गा पविख दे ले इस wood दा मतलब है लकड़ी Put the whole pipe in the hole सारी pipe नूँ छेद दे विच पा दे हो एस hole दा मतलब है सारा एदा मतलब है छेद अठवा Our team has an are only एस आर दा मतलब है सारी सारी टीम को सरफ एक कंटा है एस आर दा मतलब कंटा We will go to two places असी दो थामाते जावांगे एस तू दा मतलब हैगा है दे बाल ते एस तू दा मतलब है दो They will stay in and in वो एक सरा विच रहेंगे एस इन दा मतलब विच ते ए दा मतलब है सरा अगे है बच्चिव, let's write लिख लेओ, draft an invitation for your friend just free to invite him या her on your birthday party ते अपने दोस्नों जनम दिन ते बुलाओं लेई, party ते सद्दा देन लेई, तुसी एक सद्दा लिखना है आउ लिख रहें, invitation सद्दा, एथे रिखोगे बच्चों तुसी date एथे आ जाएगा, time मान लो, किन्ने बज़े है पार्टी अट, 8 p.m date मान लो, बी, सत, दूहजार, बाई venue, केडी था आते है थोडे करे है गाए, ता तुसी लिख दोगे house number 104, phase 7, Mohali Dear Jasprey, you are invited to attend my birthday party तो अनु मेरे जनम दिन्दी party विच शामल हों लही सदा दिता जा रहा है we will have great fun हसी बहुत मजा करांगे दिनाल दिनाल एथे तुसी अपना नाम लिखते हो मंजीत ठीक है बेटा, एमें सदा पत्तर हुनदा है, जी किसी नू सद ना हुए अगे है गै value I learned जो मोल मैं सिखे we should serve our country with full devotion and respect our freedom fighters सानू, पूरी लगन नाल आपने देश्टी सेवा करनी चाहिदी है आते आपने सुतंत्रता सैनिकां द्या भी सम्मान करना चाहिदा है उना दा भी आदर दे इज़्जद करनी चाहिदी है अगे है गी है activity find the given qualities from the grid ए जड़ी grid दित्ती हुई है ए दे विच आपाँ है गुण लबनेने पहला मैं थोनू एना दा मतलब दा सिनिया पीस दा मतलब शांती, ब्रेवरी, बहादरी, रिस्पेक्ट, आदर, करेज, हिम्मत, लव, प्यार, ओनेस्टी, इमानदारी, विज्डम, बुद्धी सब तो पहला आपा शुरू करांगे पीस दो आदेखो पीस ब्रेवरी रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट पारेज लव रिस्टी रिस्टी आगे चाल देयां Draw our national flag and write its name Draw भी करना है, Color भी करना है अपना राष्ट्रे जन्दा ते एथे उदा ना भी लिखना है आउ शुरू करतेयां झाल झाल ना उन्दाद करतेयां 24 है जहे रंडे बनाने नहीं स्थेविट ते एदा नहीं है गाए ड्राइ कालर तीन रंगा ती रंगा ते एदे भी छुना पा रंग पाड़ांगे ते भी च्कवण पा-ला है? पता है जहीं है जहीं है अजाओता है यहीं है जहीं है अजाओता है शत्तत वागव पान है मिचकारा जाएगा चित्ता रंग, ए गुला नीले रंग ता ते एथिया जाएगा हरा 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 जा झाल झाल से हम आज जाड़ा तिरंगा हुन हुन आगे चाल जाते है धह Hmm इस बार है सोच है history is ascension to a nation and its citizens without reading history we will not know about our heroes and their heroica इतिहास नू पड़े बिना असी अपने नाइकां दे बहादरी परे कमानू या साहस पूरण कमाने बारे नहीं जान साकते। ठीक है बच्चियों ऐसे री बहुत जुरूरी है इतिहास पड़े। ति एसी बच्चियों आज दी क्लास में भूब पर दियां तो अनू सब खुद समझ आगया हुएगा। अनू आपा जल्दी मिलांगे ता तक टेक केर बाई बाई झाली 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 झाली